Hello everyone, welcome to this session. In this session, we will discuss about a particular topic, how to get admission into IITs for PhD. We will try to keep uh, the discussion from point to point. तो मैं इसको तीन पार्ट में डिवाइड कर रहा हूँ। पहला कि प्रोसेस क्या है, रिक्वायरमेंट क्या है एडमिशन के लिए, दूसरा कि एडमिशन के फॉर्म्स कब निकलते हैं, और तीसरा कि फॉर्म भरने के बाद में क्या प्रोसेस है। तो वेरी फर्स्ट प्रोसेस की क्या रिक्वायरमेंट है अगर आपको IIT में एडमिशन चाहिए तो आप एलिजिबल कब होते हैं IIT में एडमिशन लेने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का session. Very first is requirements. आपके पास में इन तीनों में से एक होना चाहिए। इधर आपके पास आप आ, जो है jrf है आपके पास, सिर्फ नेट से नहीं काम चलेगा, आपको jrf ही रखना पड़ेगा, है ना। तो either you have JRF, okay, और you have GATE, GATE qualify है अगर आपका, या फिर आपके पास में इंस्पायर है, आप अपने यूनिवर्सिटी के टॉपर हैं, या फिर इंस्पायर की फेलोशिप है आपके पास में, यानी कि बिना फेलोशिप के आप एलिजिबल ही नहीं हैं। अगर आपके पास jrf है या फिर गेट है या फिर इंस्पायर है, तीनों में से एक होना चाहिए। अच्छा, अगर इन तीनों में से कुछ भी है आपके पास में तो आप jrf का या फिर आप jrf के बेस पे या फिर गेट के बेस पे या फिर इंस्पायर के बेस पे आप पीएचडी का फॉर्म भर सकते हैं किसी भी IIT का, ठीक है। दूसरा पॉइंट कि अब फॉर्म्स कब निकलते हैं, डेट कब होती है, तो दूसरे पॉइंट पे डिस्कशन करते हैं। मेजोरिटी ऑफ द IIT साल में दो बार एडमिशन निकालती है, है ना, यानी कि दो बार फॉर्म निकलते हैं। फर्स्ट फॉर्म जो निकलते हैं आपके वो मार्च के आसपास निकलते हैं, गेट एग्जाम के तुरंत बाद में, और आ, महीने भर की हार्डली डेट रहती है उनकी, दस पंद्रह दिन बीस दिन, सब्जेक्टिव है हर IIT का अपना अपना, है ना। तो आ, मार्च के आसपास एडमिशन के फॉर्म निकलते हैं, फॉर्म फिल करने के बाद में फिर आगे का प्रोसेस है। दूसरा आपका फॉर्म निकलते हैं सितंबर अक्टूबर के आसपास, अक्टूबर कुछ कुछ नवंबर तक भी खींच लेते हैं। तो अक्टूबर और सितंबर you can say कि इसके आसपास सारे लगभग सारे के सारे 19 IIT जो है वो उसी के आसपास आपके फॉर्म निकालते हैं। कुछ IITs ऐसे हैं जो फॉर्म ओपन पड़े रहते हैं, जैसे IIT जम्मू है, जोधपुर है, इनका ऐसा है कि फॉर्म पड़े रहते हैं ओपन, आप कभी भी जाके फिल कर लो, वो जब शॉर्टलिस्ट करेंगे तो आपकी एप्लीकेशन को उसमें कंसिडर कर लेंगे वो, तो वो एक बार के लिए वैलिड होता है, ठीक है। तो आप ऐसे किसी भी IIT का फॉर्म भर सकते हैं। इसके लिए आप क्या करें, मार्च के आसपास लगभग सारे IITs के वेबसाइट्स विजिट करना स्टार्ट कर दें, वो अपना सब अपना अपना इंडिविजुअल नोटिफिकेशन निकालते हैं, ठीक है। या फिर अगर आप दिसंबर वाले में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप अक्टूबर के आसपास, सितंबर लास्ट के आसपास आप वेबसाइट विजिट करना स्टार्ट कर दें। उसके बाद में तो ये हुई आपके एडमिशन डेट्स की बात में बात। अब उसके बाद में क्या होगा, जैसे ही आपने फॉर्म फिल कर दिया उसके बाद में IIT आपको शॉर्टलिस्ट करेगी। शॉर्टलिस्ट करने का उनका खुद का अपना अपना क्राइटेरिया है, है ना, कि आ, कुछ IIT जो है वो आपको शॉर्टलिस्ट करती है, आपका एकेडमिक स्कोर देखती है और आपका गेट का रैंक है या फिर जेआरएफ का रैंक है उसकी बेसिस पे करती है आपको शॉर्टलिस्ट, है ना। इंस्पायर है तो लगभग आपको शॉर्टलिस्ट कर लेती है। अब क्या रैंक हो कि आप पक्का शॉर्टलिस्ट हो गए होगे, अगर आप जेआरएफ हैं तो लगभग आप शॉर्टलिस्ट हो जाओगे पक्का फर्स्ट राउंड के लिए। अगर आपके पास में गेट है और आपका रैंक ठीक ठाक है, वैसे कुछ IITs ऐसी है जो हर गेट क्वालिफाई को शॉर्टलिस्ट कर लेती है, बट कुछ ऐसी है जो आपकी रैंक को देखती है कि आप अंडर 100, अंडर 200, अंडर 500, अंडर 500 तक लगभग सारी IIT, 300 है तो आप पक्का समझे लगभग आपको शॉर्टलिस्ट कर लेती है, प्रोवाइडेड आपका एकेडमिक स्कोर भी ठीक ठाक है। ठीक ठाक का मतलब है कि आप फर्स्ट डिवीजन मैनेज कर रहे हो, मेंटेन कर रहे हो ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन में, मोस्टली आपको शॉर्टलिस्ट कर लिया जाएगा अगर आपका 500 के अंडर रैंक है गेट में तो। अगेन ये भी सब्जेक्टिव है, कुछ IITs आपको डायरेक्ट शॉर्टलिस्ट कर लेगी अगर आपके पास में गेट क्वालिफाइड है, आप शॉर्टलिस्ट हो जाओगे। अब इस शॉर्टलिस्ट शॉर्टलिस्टिंग के बाद में, यानी कि अगर आप पहला पड़ाव पास कर चुके हैं जिसमें आपने फॉर्म भरा है और आप शॉर्टलिस्ट हो चुके हैं, तो दूसरा स्टार्ट होता है। दूसरे में क्या होगा कि मेजोरिटी ऑफ द IITs अपना खुद का एंट्रेंस रखती है, आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। एंट्रेंस में लगभग आप समझ लो कि वन थर्ड ऐसा कुछ, जैसे 200-300 लोगों को उन्होंने अगर शॉर्टलिस्ट किया है पीएचडी के एंट्रेंस के लिए, तो उसमें से वो समझ लो आपको लगभग फिफ्टी, सिक्सटी, मोस्टली सेवेंटी ऐसे लोगों को वो शॉर्टलिस्ट करता है इंटरव्यू के लिए, है ना। तो एंट्रेंस होगा आपका, सिलेबस लगभग सारी यूनिवर्सिटीज़ का नेट के सिलेबस से मैच करता है। अब पेपर वेरी करता है यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी की किस टाइप का पेपर बनाया जाएगा, आपके मास्टर्स के सिलेबस पे टोटली डिपेंड करता है। या फिर आप ये कर सकते हो कि उस रेस्पेक्टिव IIT के अंदर, IIT की वेबसाइट पे जाके मैथ्स डिपार्टमेंट, अगर आप मैथमेटिक्स में हैं तो आप पर्टिकुलर उस वेबसाइट पे जाके, मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट की वेबसाइट पे जाके उनका मास्टर्स का सिलेबस एक बार चेक कर लो, उनके कोर्स वर्क्स क्या क्या हैं उनको चेक कर लो, वहाँ से आपको अच्छा खासा आइडिया लग जाएगा कि प्रोफेसर किस टाइप के क्वेश्चंस आपको देने वाले हैं एंट्रेंस के अंदर। ठीक है, ज़्यादा डिफिकल्ट पेपर नहीं होता है, बट अगेन आसान भी नहीं होता है नेट के सिलेबस, तो आप कंसीडर करके चलो। अब जब आपने एंट्रेंस क्वालिफाई कर लिया है तो अब आप आ गए तीसरे पड़ाव में, जहां पे आपका होगा इंटरव्यू स्क्रीनिंग, है ना। इंटरव्यू में आपको एक, यानी कि अगर आप ये दूसरा स्टेप पास कर चुके हैं एंट्रेंस वाला, तब आप समझ लो कि अब आपको एक सब्जेक्ट बेस पे परखा जाएगा। आपको अपना एक फेवरेट सब्जेक्ट रखना है, उसके ऊपर आपको ठीक ठाक एक दो तीन बुक्स पढ़े हों या फिर एटलीस्ट आपको उसका बेसिक ज्ञान अच्छा खासा हो। एक ही सब्जेक्ट पे पर्टिकुलर आपका इंटरव्यू लिया जाता है। मेजरली IITs का यही है कि वो आपसे पूछेंगे कि आपको कौन से सब्जेक्ट में इंटरव्यू देना है। जैसे आपको लीनियर में देना है, आपको कॉम्प्लेक्स में देना है, आपको एब्स्ट्रैक्ट में देना है, जिसमें देना है वो आपसे पूछेंगे और उसी के क्वेश्चन स्पेसिफिकली आपसे पूछे जाएंगे।
अब कभी-कभी उस सब्जेक्ट में वैकेंसी नहीं होती है तो आपको एक बैकअप सब्जेक्ट भी रख लेना चाहिए, है ना। तो दो सब्जेक्ट रख लेने चाहिए आपको इंटरव्यू के लिए। मैं ये पर्टिकुलर मैथमेटिक्स के लिए बात कर रहा हूँ। जनरल का सिनेरियो यही है कि आपसे एक टॉपिक पूछा जाता है, फिर उस टॉपिक पे वो आपसे इंटरव्यू लेंगे। अब एंट्रेंस जो है वो कुछ यूनिवर्सिटीज़ में है, कुछ में नहीं है। कुछ ऐसे है कि आपको jrf या गेट के बेसिस पे, आपकी रैंक की बेसिस पे आपको डायरेक्ट शॉर्टलिस्ट करता है इंटरव्यू के लिए। जैसे IIT BHU एंट्रेंस नहीं लेता है, है ना, जोधपुर भी शायद एंट्रेंस नहीं लेता है, कुछ ऐसे हैं, जम्मू भी एंट्रेंस नहीं लेता है, बट उनमें फिर इंटरव्यू के राउंड दो हो जाते हैं। बट वो डिपेंड कर रहा है कि कौन लेता है नहीं लेता है। जो एंट्रेंस लेते हैं उनका अलग मामला है, जो नहीं लेते हैं वो फिर शॉर्ट लिस्टिंग में आपको थोड़ा टाइट करेंगे, आपकी रैंक को देखेंगे, रैंक की बेस पे ज़्यादा शॉर्ट लिस्टिंग होगी वहाँ पे, यानी कि कम लोगों को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, रैंक की बेसिस पे ही आपको बाहर या सेलेक्ट कर लिया जाएगा। इंटरव्यू तो आपका होगा ही होगा, और इंटरव्यू है मेन और फाइनल राउंड जहाँ पे आपको खुद को सेलेक्ट कराना होता है। इंटरव्यू में एक सब्जेक्ट आपको प्रिपेयर करके आना है अच्छा खासा, जिस पे आपकी अच्छी पकड़ हो, जो आपको पसंद हो, उस पर अपनी पसंद की एक दो बुक, अपनी पसंद की मतलब अच्छी खासी वैलिडिटी भी हो उनकी इंटरनेशनल मार्केट में, एक दो ऐसी बुक पढ़ के आइए और इंटरव्यू दे लीजिए। और जब ये आप फाइनल राउंड में भी सेलेक्ट हो जाते हैं तब जाके आपका IIT में पीएचडी में एडमिशन होता है, ठीक है। तो ये समझ लो कि ओवरऑल तीन राउंड का है। एक तो आपको एडमिशन फॉर्म का ध्यान रखना है, उससे पहले आपको तीनों में से एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में से एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना चाहिए। jrf इंस्पायर हो या तो आप, या फिर आपके पास में गेट है, तीनों में से एक भी है। उसके बाद में आप आगे का प्लान आराम से कर सकते हैं, जिसमें आपको एंट्रेंस की तैयारी करनी है और फॉर्म का ध्यान रखना है साथ में। अब एंट्रेंस की तैयारी करते करते साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है कि आप एक सब्जेक्ट को स्ट्रॉन्ग कर रहे हो जिसमें आपको इंटरव्यू देना है, और हो सकता है कि दो को भी करो। बेसिकली वो सबके पास होते हैं एक या दो सब्जेक्ट ऐसे, बस आपको उन्हें और इम्प्रूव करना होता है। तो ये पूरा प्रोसेस है स्टैंडर्ड जिससे आप IIT में पीएचडी के लिए एडमिशन ले सकते हैं। अब कुछ ऐसा भी है कि कहीं कहीं डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं जहाँ पे बिना मैथमेटिक्स के भी आप मैथमेटिक्स जैसे अप्लाइड मैथ्स है, है ना, ऐसे डिपार्टमेंट भी हैं, तो उनके बारे में भी थोड़ा सर्च कर लें। वो कभी-कभी जल्दी शॉर्टलिस्ट कर लेते हैं और कभी-कभी आपको एडमिशन वहाँ पे थोड़ा आसानी से मिल जाता है comparatively to mathematics main department जो होता है। चलिए इस वीडियो में इतना ही डिस्कशन, पॉइंट टू पॉइंट मुझे डिस्कस करना था IIT में एडमिशन के लिए। फिर मिलेंगे आपसे अगली आ, किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए bye, thanks for watching this.